हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने POCO X5 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन का स्टोरेज आप खाली कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन को अगर स्टोरेज को खाली करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का गैलरी को ओपन करना है, ठीक है। फ़ोन की गैलरी को ओपन कीजिए। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखे हैं, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको परमानेंट डिलीट करनी है, जिससे आपके फ़ोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं, इन सभी ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप अपने मोबाइल फोन की किसी भी ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे तो आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है। छोटे पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में ओके करना है तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है डिलीट ऑल डेटा का, इसे आपको ओके करना है। इस बार आपका यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप को रीसेट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में जितने भी फालतू के ऐप्स हैं, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फोन में इस्तेमाल नहीं करते हैं, उन सभी फालतू के ऐप्स को अनइंस्टॉल कर देना है। इससे भी आपके फोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा, ठीक है। अगला काम ये करना है, देखिए आपके मोबाइल फोन में काफी सारे ऐसे ऐप्स होते हैं जिनके अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिलेगी। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने मोबाइल फोन की गैलरी को ओपन करता हूँ। फोन की गैलरी में राइट साइड की टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर है, इसे टैप करना है। आपका ये पेज आता है। इस पेज में देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इसे ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू रहती है ना, तो इसके ठीक नीचे यहाँ पे ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को आपको बंद करना है, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गया आपकी ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। इसके लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये एडिशनल सेटिंग पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे बैकअप एंड रिस्टोर, अगर आपकी ये सेटिंग चालू रहती है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ये देखिए दोस्तों, मैं ऐप्स की और मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग को इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर ये बैकअप सेटिंग चालू रहती है ना तो इससे हमारे फोन का इंटरनल स्टोरेज जल्दी जल्दी फुल हो जाता है। तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग को बंद रखना है जिस, जिससे आपके फोन का स्टोरेज खाली रहेगा, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ना, नीचे की साइड एक ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री रीसेट का। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपके मोबाइल फ़ोन जो है स्टोरेज जो है खाली हो जाएगा, ठीक है।